देखो जैसे एक क्वेश्चन हम लोग करते हैं, देखो क्वेश्चन क्या है, find the dimensions of rectangle of maximum area that can be inscribed in a ellipse. देखो ये एलिप्स दिया गया, देखो क्या है, इसको ऐसे लिखें x square by sixteen y square by nine बराबर वन। आपको याद होगा इलिप्स का एक क्वेश्चन ये होता है x square by a square y square by b square बराबर वन, ठीक है। तो क्या होता है देखो इलिप्स का ग्राफ कुछ इस तरह से बनता है, ऐसे करके। ये डिस्टेंस ए होता है, ये भी ए होता है, ये बी होता है और ये भी बी होता है, लेकिन ये तब जब ए ग्रेटर देन बी हो, है ना, अगर ए ग्रेटर देन बी हो। अगर इसी क्वेश्चन में ए लेस देन बी हो जाता है तो ये एलिप्स देखो ऐसे वर्टिकल वे में बनता है। अभी भी ये डिस्टेंस ए, ये ए और ये बी और ये बी। अब देखो यहां से क्लियर है कि बी ए से बड़ा है, देखो ये ए, ये ए, ये बी, ये बी, देखो यहां से बी ए से बड़ा है और यहां पर क्या है देखो ए बी से बड़ा है, ठीक है। अब देखो जैसे ए ग्रेटर देन बी है तो एलिप्स ये है, ए लेस देन बी है तो देखो एलिप्स ये है। ध्यान दो, अगर हम एलिप्स पर कोई एक पॉइंट मानना चाहते हैं तो वो पॉइंट होता है a cos theta comma b sine theta. अगर हमें एलिप्स पर कोई पॉइंट चाहिए तो वो पॉइंट होता है a cos theta comma b sine theta. देखो जैसे ये हमारा एलिप्स है, इसमें देखो ए स्क्वायर कितना है बोलो सिक्सटीन, तो ए क्या हो गया फोर, और बी स्क्वायर देखो कितना है नाइन, तो बी क्या हो गया थ्री, ठीक। अब हमसे कहा गया कि एक रेक्टेंगल जो एलिप्स के अंदर बनाया गया, देखो जैसे ये एक रेक्टेंगल है, ये एक एलिप्स है, इस एलिप्स के अंदर देखो एक रेक्टेंगल बनाया गया ऐसे करके, मान लो ये ए बी सी और डी, देखो ये रेक्टेंगल हमने एलिप्स के अंदर बनाया। अब हमें रेक्टेंगल का एरिया मैक्सिमम चाहिए, रेक्टेंगल का एरिया देखो मैक्सिमम चाहिए। देखो काम करें, इस पर एक parametric point a cos theta और बी साइन थीटा मान लें, ए है फोर, बी कितना है थ्री, तो देखो एक्चुअली पैरामीट्रिक पॉइंट मान लें हम लोग क्या, four cos theta comma three sine theta, है ना। देखो a cos theta b sine theta parametric point होता है, ए है फोर बी है थ्री, तो एक पॉइंट क्या हो गया बोलो four cos theta comma three sine theta. देखो ये डिस्टेंस हो गई फोर कॉस थीटा और ये डिस्टेंस क्या हो गई बोलो, थ्री साइन थीटा। तो देखो इस रेक्टेंगल का एरिया क्या हो गया, लेंथ यानी इसका डबल, तो एट कॉस थीटा, और ब्रेड्थ इसका डबल, तो सिक्स साइन थीटा, है ना। रेक्टेंगल का देखो एरिया क्या हो गया, देखो ये लेंथ इसका डबल मतलब एट कॉस थीटा, ये ब्रेड्थ इसका डबल मतलब सिक्स साइन थीटा। एक्चुअली ये पॉइंट कहाँ से आया, पैरामीट्रिक पॉइंट। मैंने बताया पैरामीट्रिक पॉइंट क्या होता है, A cos theta B sine theta. अगर हमें एलिप्स पर कोई पॉइंट मानना हो तो उसे पैरामीट्रिक पॉइंट मान सकते हैं, जैसे मैंने बताया था आपको कोऑर्डिनेट में। अगर हमें पैराबोला पर कोई पॉइंट मानना होता है तो उसको ही पैरामीट्रिक पॉइंट मान सकते हैं। अगर हमें सर्कल पर कोई पॉइंट मानना होता है उसको ही पैरामीट्रिक पॉइंट मान सकते हैं, है ना। तो ये थोड़ा याद रखने पड़ते हैं और ये कोऑर्डिनेट में हमको याद कराए जाते हैं पैरामीट्रिक पॉइंट्स। तो देखो वही किया, ए कॉस थीटा, ए है फोर, बी है थ्री, तो थ्री साइन थीटा। ये हमारा ओरिजिन है, ये हमारा ओरिजिन है। इसका कोऑर्डिनेट क्या है, four cos theta three sine theta. तो मतलब ये डिस्टेंस हो गई फोर कॉस थीटा और ये डिस्टेंस क्या हो गई बोलो, थ्री साइन थीटा। तो लेंथ हो गया एट कॉस थीटा, ब्रेड्थ क्या हो गया सिक्स साइन थीटा। देखो ये एरिया आ गया, दो कितना है ये, ये है twenty four into two sine theta cos theta. देखो ये चेंज हो गया twenty four into sine two theta. अब देखो ये हमारा एरिया आ गया, हमें एरिया को मैक्सिमाइज करना है। देखो एरिया मैक्सिमम कब होगा, जब साइन की वैल्यू मैक्सिमम होगी, और साइन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है बोलो, वन होती है, ध्यान दो, ठीक है। तो साइन की मैक्सिमम देखो अब हमने यहां पर डिफरेंशिएशन का यूज ही नहीं किया, क्योंकि देखो साइन फंक्शन है और साइन फंक्शन हमको मालूम है मैक्सिमम कब होता है, है ना। तो यहां पर देखो डिफरेंशिएशन की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि साइन फंक्शन है, साइन फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है। तो एरिया मैक्सिमम कब होगा, जब साइन की मैक्सिमम वैल्यू वन आएगी। अब देखो यहां से हम कह सकते हैं कि टू थीटा कितना हो गया नाइन्टी, तो थीटा कितना हो गया बोलो फोर्टी फाइव डिग्री। हमें क्या चाहिए, डायमेंशन। देखो डायमेंशन मतलब लेंथ और ब्रेड्थ चाहिए। देखो ध्यान दो, लेंथ क्या हो गया इसका रेक्टेंगल का, eight cos theta, eight cos theta, theta को रख दो फोर्टी फाइव, तो क्या हो गया बोलो एट कॉस फोर्टी फाइव, तो eight into one by root two. देखो ये क्या बचेगा, ये बचेगा फोर रूट टू। देखो ये लेंथ हो गया, देखो ये हो गया ब्रेड्थ, ब्रेड्थ क्या है बोलो सिक्स साइन थीटा, और थीटा को रख देंगे 45, तो 6 इंटू साइन 45, तो 6 into one by root two, देखो ये आ गया थ्री रूट टू। तो देखो लेंथ भी आ गया और देखो ब्रेड्थ भी आ गया, ध्यान दो, है ना, लेंथ भी आ गया और देखो यहां से ब्रेड्थ भी आ गया, ध्यान दो, ठीक है। तो ये इलिप्स पैराबोला वाले क्वेश्चन भी देखो काफी यहां पर आते हैं, जो मैं आपको लगातार करा रहा हूं। तो ये क्वेश्चन और ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना। मैक्सिमा मिनिमा में जहां जहां ये कोऑर्डिनेट आ रहा है, ये क्वेश्चन उस थ्री डायमेंशन वाले की तुलना में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। जैसे हम जो स्फीयर, सिलेंडर, कोन के क्वेश्चन करते हैं, उनकी तुलना में ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी जब हम लोग कोऑर्डिनेट पढ़ेंगे तो उसमें और भी ये क्वेश्चन आएंगे डिटेल से। लिखो बच्चों ध्यान से इसको पहले।